रतलाम जिले में भगवा वाहन रेली के रूप में निकाली सन 1947 से पहले भारत अखंड था इसके बाद भारत को खंडित करते हुए पाकिस्तान और वांगलादेश बनाये गए हमारी आने वाली पीड़ी इस बात को ना भुले कि आज नहीं तो कल हम भारत माता को फिर से अखंड बनाएंगे आजादी के बाद अखंड भारत संकल्प का पहला कदम धारा 370 हटाना है इसी संकल्प को दोहराते हुए हमें आगे बढ़ना है यह बात मालवा प्रांत मंत्री नन किशोर उपाध्याय प्रांत संयोजक महेश आजना ने गीता भवन से उद्बोधन में कही अखंड भारत संकल्प दिवस के उपलक्ष में भी बजरंग दल द्वारा निकाली गई भगवा वाहन यात्रा शाम पांक बजे गीता भवन से शुरू हुई सेकडो युवाओं के हातों में भगवा ध्वज था और प्रमुक मार्गों से यात्रा निकली विभिन्न संस्थाओं ने यात्रा का स्वागत किया यात्रा का समापन चोपाटी इस्तित दुर्गा माता मंदिर पर हुआ और भारत माता की आर्ती उतार कर महाप्रसादी वित्रन किया रतलाम से राहूल बेरागे की रिपोर्ट मुझे आर्ता के लागे की हमासी वितर प्राक तुर्ट मुझे झाल्या झाल्या